दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, आम आदमी पर महंगाई की मार, घरेलू रसोई गैस सिलेंडर पंद्रह रुपये हुआ महंगा। जी हाँ, दशहरा, दीपावली और छठ महापर्व त्योहार से पहले लोगों को महंगाई का एक और झटका लगा है। घरेलू रसोई गैस सिलेंडर की कीमत एक बार फिर से बढ़ गई है। बिना सब्सिडी वाले चौदह दशमलव दो के जी वाले गैस सिलेंडर के दाम कंपनियों ने पंद्रह रुपये बढ़ाई है। पर्व त्योहार से पहले आम आदमी को महंगाई का जोरदार झटका लगा है। आपको बता दें कि इससे पहले एक सितंबर को चौदह दशमलव दो किलोग्राम के गैर सब्सिडी वाले घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में पच्चीस रुपये की बढ़ोतरी की गई थी। इससे पहले पेट्रोलियम कंपनी ने 18 अगस्त को गैस सिलेंडर की कीमतों में पच्चीस रुपये का इजाफा किया था। बड़ी खबर, अब बिहार में दो शिफ्ट में होगी स्कूल में छुट्टी, दोनों के बीच होगा 10 से 15 मिनट का अंतर। छुट्टी और लंच के दौरान भीड़ को रेगुलेट करने का आदेश। जी हां, स्कूलों में बच्चों की भीड़ प्रशासन के लिए टेंशन बन गई है। स्टूडेंट की भीड़ में कोरोना का बड़ा खतरा है, क्योंकि 18 साल से कम उम्र वाले हाई रिस्क में है। ऐसे में छुट्टी के दौरान होने वाली भीड़ को रेगुलेट करने के लिए नई गाइडलाइन जारी की गई है। अब स्कूल दो शिफ्ट में छुट्टी करेंगे और इन दोनों शिफ्ट के बीच में 10 से 15 मिनट का अंतर होगा। इस संबंध में पटना कमिश्नर संजय कुमार अग्रवाल ने सभी जिलाधिकारियों और जिला शिक्षा पदाधिकारियों को आदेश जारी कर दिया है। वहीं कमिश्नर का कहना है कि टिफिन के समय कुछ कक्षाओं को 15 मिनट पहले और कुछ कक्षा को 15 मिनट के बाद समय दिया जाए। एक साथ सभी बच्चे कैंपस में भीड़ इकट्ठा न हो। छात्र छात्राओं की भीड़ के रेगुलेट करने के लिए स्कूल प्रशासन अपने स्तर से भी निर्णय ले सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार उपचुनाव को लेकर गाइडलाइन जारी, विजय जुलूस निकालने पर प्रतिबंध, मात्र पांच लोगों के साथ ही कैंपेन करेंगे नेता। जी हां, बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है, जहां बिहार में उपचुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने दिशा निर्देश जारी किया है। निर्वाचन आयोग द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश के अनुसार सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक मतदान होगा। चुनाव के दौरान कोविड गाइडलाइन का पालन करना होगा। इसके अलावा चुनाव को लेकर पांच लोगों के साथ ही डोर टू डोर कैंपेन करना होगा। बड़ी खबर, विधानसभा उपचुनाव के लिए पप्पू यादव ने किया उम्मीदवार का ऐलान, कुशेश्वर स्थान से उतारा प्रत्याशी, तारापुर सीट पर आज होगा फैसला। बिहार विधानसभा की दो खाली सीटों पर हो रहे उपचुनाव को लेकर सूबे के सियासी गलियारे में जबरदस्त चर्चा है। जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पप्पू यादव ने उपचुनाव की दोनों सीटों में से एक पर फिलहाल उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। पप्पू यादव ने कुशेश्वर स्थान सीट के लिए अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। जन अधिकार पार्टी ने कुशेश्वर स्थान से योगी चौपाल को अपना उम्मीदवार बनाया है।
वहीं प्रदेश अध्यक्ष राजेंद्र कुशवाहा ने इसकी घोषणा की है। तारापुर सीट पर पार्टी आज यानी गुरुवार को फैसला करेगी। वहीं अगली बड़ी खबर, चिराग पासवान ने विधानसभा उपचुनाव के लिए उम्मीदवारों का किया ऐलान, दोनों सीट पर लड़ेंगे चुनाव। जी हाँ, चिराग पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी ने उपचुनाव की दोनों सीटों पर कुशेश्वर स्थान और तारापुर के लिए अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। तारापुर से चंदन सिंह प्रत्याशी बनाए गए हैं, तो वहीं कुशेश्वर स्थान से अंजू देवी लोक जनशक्ति पार्टी के उम्मीदवार बनाई गई है। चिराग पासवान ने अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है। बड़ी खबर, प्लुरल्स पार्टी भी विधानसभा उपचुनाव में उतरेगी। पुष्पम प्रिया चौधरी ने अपने दो उम्मीदवारों का किया ऐलान। विधानसभा चुनाव के पहले बिहार के मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी ठोक कर रातों रात सुर्खियां बटोरने वाली पुष्पम प्रिया चौधरी ने विधानसभा उपचुनाव में दो सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने का फैसला किया है। पुष्पम प्रिया चौधरी की प्लुरल्स पार्टी ने तारापुर और कुशेश्वर स्थान विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवारों का नाम तय कर लिया है। तारापुर विधानसभा सीट से पार्टी के उम्मीदवार वशिष्ठ नारायण होंगे। वहीं भारतीय वायुसेना में 20 साल की सेवा देने के बाद वशिष्ठ नारायण अब राजनीति में सक्रिय है। दूसरी तरफ कुशेश्वर स्थान सीट से सियाराम राम पार्टी के उम्मीदवार होंगे। आपको बता दें कि सियाराम राम लोक कलाकार है और लोकगीत में उन्होंने अपनी पहचान बना रखी है। अगली बड़ी खबर, 7 अक्टूबर से शारदीय नवरात्र शुरू, कलश स्थापना आज। जी हाँ, शारदीय नवरात्रि का हिंदू धर्म में बड़ा महत्व है। नवरात्रि में लोग उपवास रखते हैं और पूरे विधि विधान के साथ मां की पूजा करते हैं। श्रद्धालु 9 दिनों में मां दुर्गा के 9 स्वरूपों की पूजा करते हैं। इस बार नवरात्रि की शुरुआत आज यानी 7 अक्टूबर से हो रही है। साथ ही आज कलश स्थापना भी की जाएगी। आपको बता दें कि कलश स्थापना करते समय शुभ मुहूर्त का खास ख्याल रखा जाता है। जानकारी के लिए बता दें कि स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से सुबह सात बजकर सात मिनट का है। बड़ी खबर, दो दिनों बाद बिहार से मानसून की विदाई होगी शुरू, कुछ जिलों में बारिश के आसार। जी हाँ, मौसम विभाग ने जल्द ही बिहार से मानसून की विदाई के संकेत दिए हैं। 8 अक्टूबर से मानसून की वापसी यात्रा शुरू हो जाएगी। वहीं अभी कुछ इलाकों में बारिश भी होने के आसार है। पश्चिमी और पूर्वी चंपारण में बारिश की संभावना जताई गई है। इन जिलों के अलावा अब कहीं बारिश के आसार नहीं दिखाई दे रहे हैं। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अनुमान लगाया है कि बुधवार व गुरुवार को भागलपुर समेत पूर्व बिहार में हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग पटना ने कल पश्चिमी और पूर्वी चंपारण में हल्की बारिश की भी संभावना जताई है। वहीं बाकी जिलों में मौसम सामान्य ही रहने की संभावना है। अगले पाँच दिनों बिहार के लिए जारी किए गए वेदर रिपोर्ट में बारिश के आसार नहीं जताए गए हैं।
बड़ी खबर, राज्य के 21 जिलों के अस्पतालों को मिली सिटी स्कैन की सुविधा, मरीज सीजीएचएस की दर पर ले सकेंगे सुविधा का लाभ। जी हां, बिहार के 21 जिलों के अस्पतालों में सिटी स्कैन की सुविधा उपलब्ध हो गई है। स्वास्थ्य विभाग ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत जिला अस्पतालों में सिटी स्कैन की सुविधा उपलब्ध कराई है। बिहार चिकित्सा सेवाएं एवं आधारभूत संरचना विकास निगम द्वारा सभी जिला के जिला अस्पतालों व मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में सिटी स्कैन की सुविधा मरीजों को उपलब्ध कराने की कार्रवाई की जा रही है। सूत्रों ने बताया कि राज्य के छह कॉलेज अस्पतालों में भी सिटी स्कैन मशीन लगाई गई है और मरीज की जांच की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इनमें पुराने सभी medical college, PMCH Patna, NMCH Patna, DMCH Darbhanga, SKMCH Muzaffarpur, ANMCH Gaya व जेएलएनएमसीएच भागलपुर शामिल है। आपको बता दें कि करीब पाँच सौ रुपये से ग्यारह सौ रुपये के बीच सिटी स्कैन की दर निर्धारित है। बड़ी खबर, शिवानंद तिवारी का बड़ा बयान, तेज प्रताप अब राजद में नहीं, चिराग पर कही ये बात। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव को लेकर पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि वे पार्टी से बाहर किए जा चुके हैं। वैशाली के हाजीपुर कार्यालय पहुंचे राजद नेता ने कहा कि जब उन्होंने नया संगठन बनाकर पार्टी के सिंबल का इस्तेमाल किया था तो उन्हें रोक दिया गया था, इसीलिए उन्हें निष्कासित करने की जरूरत ही कहाँ है, वे तो स्वतः निष्कासित हो चुके हैं। उपचुनाव लड़ने पर उन्होंने कांग्रेस को भी जमकर सुना दिया। इसके अलावा उन्होंने चिराग पासवान को लेकर कहा कि रामविलास पासवान हमारे उस जमाने के मित्र थे जब वे विधायक भी नहीं थे। पशुपति पारस को गलतफहमी है कि रामविलास जी का समर्थक समूह उनके साथ है, वारिस तो रामविलास जी का चिराग ही है। बड़ी खबर, बारिश से हो गया फसल का नुकसान तो मत करे चिंता, बिहार सरकार देगी ग्यारह जिलों के किसानों को आर्थिक मदद। जी हां, अतिवृष्टि के कारण जल जमाव की समस्या झेल रहे ग्यारह जिलों के प्रभावित लोगों को तुरंत राहत व सहायता मिलेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसको लेकर ग्यारह जिलों के जिलाधिकारियों के साथ देर शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के क्रम में यह निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने इन जिलों का हवाई व सड़क मार्ग से सर्वेक्षण किया था। उन्होंने जिला अधिकारियों को यह हिदायत भी दी है कि तीन दिन के अंदर फसल क्षति का आकलन कर ले तथा अधिक बारिश के कारण हुई फसल क्षति की रिपोर्ट उपलब्ध कराए। यह भी कहा है कि अत्यधिक जल जमाव के कारण जहां बुआई नहीं हो सकी है उसका भी ठीक से आकलन किया जाए। जिन ग्यारह जिलों में अधिक असर रहा है उसमें नवादा, नालंदा, पटना, वैशाली, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज और सारण शामिल है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में साढ़े तीन लाख शिक्षकों को जल्द मिलेगा वेतन, अस्सी हज़ार स्कूलों में मनेगा मानसिक स्वास्थ्य सप्ताह। जी हाँ, दशहरा से पहले बिहार के साढ़े तीन लाख प्रारंभिक शिक्षकों को वेतन भुगतान सुनिश्चित होगा। इसके लिए सरकार ने सभी अड़तीस जिलों को सात सौ तिरासी करोड़ तीस लाख दस हज़ार रुपये जारी कर दिया है। शिक्षा विभाग ने एक सप्ताह के अंदर शिक्षकों को डीबीटी के माध्यम से वेतन भुगतान सुनिश्चित करने का आदेश सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को दिया है। इधर प्राथमिक विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों की मानसिक रूप से अधिक सफल बनाने के लिए सरकार एक अनोखा अभियान शुरू कर रही है। 10 अक्टूबर तक विद्यालयों में मानसिक स्वास्थ्य सप्ताह मनाया जाएगा। अगली बड़ी खबर, रेलवे कर्मचारियों को बहुत बड़ी खुशखबरी, अठहत्तर दिन का बोनस देगी सरकार, कैबिनेट में मंजूरी। जी हाँ, पर्व त्योहार से पहले रेल कर्मचारियों के लिए खुशखबरी आई है। मोदी सरकार ने एक बड़ा ऐलान किया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए अराजपत्रित रेल कर्मचारियों को अठहत्तर दिनों के वेतन के बराबर उत्पादकता आधारित बोनस की मंजूरी दे दी है। पिछले साल की तरह इस साल भी रेलवे कर्मचारियों के लिए अठहत्तर दिन के बोनस देने की घोषणा की गई है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि कैबिनेट बैठक में निर्णय किया गया है कि रेलवे के नॉन गजेटेड कर्मचारियों को इस वर्ष भी अठहत्तर दिन का बोनस दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में 40 नए डीएसपी की हुई नियुक्ति, शादी में एक भी रुपया नहीं लेंगे तिलक, सरकार को देना होगा घोषणा पत्र। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित चौसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में चयनित 40 पुलिस उपाधीक्षक के प्रमाण पत्र की जांच के बाद इनकी नियुक्ति हो गई है। बार 40 में से 14 महिलाएं डीएसपी के रूप में चयनित हुई है, जिनकी नियुक्ति हो गई है। इन सभी को शादी में एक रुपया भी दहेज न लेना होगा और न ही देना होगा, इसके लिए उन्हें घोषणा पत्र देना होगा। और अंत की बड़ी खबर, 16 दिसंबर से सात शहरों में आयोजित होगा सीटीईटी परीक्षा, स्टूडेंट कर सकते हैं 19 अक्टूबर तक आवेदन। जी हाँ, CBSE central teachers eligibility test 2021 बदले पैटर्न पर 16 दिसंबर से 13 जनवरी तक आयोजित होगा। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया जारी है। स्टूडेंट 19 अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा के लिए राज्य के सात शहरों में परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। बोर्ड ने इस बार शहरों और परीक्षा सेंटर को कम रख दिया है। राज्य के सीटीईटी परीक्षा के लिए पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, गया, नालंदा, पूर्णिया और भोजपुर में परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आईपीएल के प्लेऑफ में पहुंचने वाली चौथी टीम कौन सी होगी? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।